यहाँ खेत में फसल लहलहाए, सम्मान से किसान भी मुस्काए। यहाँ बिजली से हर घर जगमगाए, विकास की प्रवाह में मन हर्षाए। शिक्षा है, रोजगार है, विकास की बयार है, सड़क है, अस्पताल है, चाहे खुशियों की बहार है। बिना संगीत के ही थिरके है पाँव। है स्वर्ग से सुंदर gaongiraw, सुखी संपन्न है अपना gaongiraw. है स्वर्ग से सुंदर gaongiraw, सुखी संपन्न है अपना gaongiraw.
किसान भाई बहनों जोहार। gaongiraw कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं किशन अग्रवाल। किसान भाई बहनों, पशुपालन की उपयोगिता, समस्या और समाधान, यही आज हमारा मुख्य विषय है। किसान भाई बहनों, आप कृषि के साथ साथ पशुपालन भी करते हैं। इसके अंतर्गत कई तरह के व्यवसाय आते हैं। तो आज हम इन्हीं विषयों पर विशेष रूप से चर्चा करने जा रहे हैं। जानकारी देने के लिए आज हमारे स्टूडियो में उपस्थित हैं डॉक्टर श्रेया सिन्हा, जो बिरसा कृषि विश्वविद्यालय कांके रांची के अंतर्गत पशु चिकित्सा महाविद्यालय कांके रांची में पशु परजीवी विभाग में सहायक प्राध्यापक हैं। डॉक्टर श्रीमती श्रेया सिन्हा जी, आपका हमारे स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद। किसान भाइयों को मेरा जोहार।
डॉक्टर मैडम, सबसे पहले तो आप हमारे झारखंड के किसान भाई बहनों को, जैसा कि मैंने शुरू में कहा कि कृषि के साथ साथ पशुपालन भी करते हैं, जिनकी उनकी आय दुगनी हो, तो सबसे पहले आप हमारे किसान भाई बहनों को ये बताएं कि झारखंड में पशुपालन के व्यवसाय के बारे में थोड़ा जानकारी दें आप।
आज के वर्तमान युग में प्रत्येक व्यक्ति प्रगति के पथ पर अग्रसर होना चाहता है।
जी। अच्छा अच्छा।
अच्छा रहन सहन, खान पान, बच्चों की उच्चतर शिक्षा, ये उसका मेन उद्देश्य होता है।
जी जी।
परंतु पूंजी के अभाव में वो ऐसा नहीं कर पाता है।
हम्म हम्म।
इस वजह से और यहाँ के लोग जो बेरोज़गार हैं, जो ग्रामीण परिवेश में रह रहे हैं और जिनके पास खेती के लायक ज़मीन भी नहीं है, उनके लिए समस्या विकट हो जाती है।
हम्म हम्म।
कारण कि झारखंड में जो ज़मीन है, भूमि है, वो <coughs> खेती के लायक नहीं है, मतलब बहुत उपजाऊ नहीं है।
इस कारण कम भूमि वाला और बेरोज़गार व्यक्ति के पास समस्या ज़्यादा हो जाती है और ऐसे में वो गाँव छोड़ के शहर की ओर जाने की ओर सोचने लगता है।
हम्म हम्म।
तो ये एक विचारणीय विषय है कि वो गाँव छोड़कर शहर की ओर जा रहा है। तो हाँ।
मतलब आजकल ये देखा जाता है कि जो गाँव के युवा हैं खासकर, बुजुर्ग तो पहले से अपना जो काम उनका है कृषि वाला कर रहे हैं, लेकिन जो युवा है शहर के चकाचौंध देखकर अपना जो पुश्तैनी कृषि कार्य है उसको छोड़ करके शहर की ओर जा रहे हैं।
हाँ, हाँ। कर रहे हैं। हाँ, छोड़कर वो शहर की ओर जाने लगते हैं।
जी जी।
तो ये जाने की व वजह से ये विचारणीय विषय है। तो इस चिंतनीय विषय है।
हाँ, चिंतनीय विषय है। हाँ हाँ।
इसलिए हमें चाहिए कि उनको एक सही राह दिखाएँ।
हाँ हाँ।
तो पशुपालन व्यवसाय जो है इसमें एक राह की तरह मतलब एक जीविका का आधार बन सकता है। आज पशुपालन में गाय पालन है, मुर्गी पालन है, सूकर पालन है, बकरी पालन है और मछली पालन है। ये सारा व्यवसाय के रूप में वो इस्तेमाल कर सकते हैं।
हाँ हाँ।
आज महिलाएँ घर में हैं, बच्चे हैं जो रोज़गार में नहीं हैं, उनका भी इस पशुपालन के व्यवसाय में उनका योगदान लिया जा सकता है।
बिल्कुल सही है।
अब मुर्गी पालन को ही देख लीजिए, मुर्गी पालन में क्या है, यदि आप घर में मुर्गी रखने लगेंगे तो कम लागत में आपको कम पूंजी लगा, कम ज़मीन भी है, भूमि का भी कम ज़रूरत है और उसमें हमें कम पूंजी लग के साथ ही हम अपना व्यवसाय शुरू कर सकते हैं।
हम्म हम्म।
और इसमें घर के बच्चे या महिलाएँ वो भी अपना योगदान दे सकती हैं और घर का बचा कुचा खाना देकर मुर्गियों को पाला जा सकता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और इसके बदले में क्या मिलता है, बल उनका अंडा, मुर्गियाँ अंडा देती हैं और मांस भी प्राप्त होता है और दोनों हाँ, एक पंथ दो काज हो जाता है।
हम्म, दोनों एक पंथ दो काज हो जाता है।
मुर्गी का जो अंडा है और अ, मांस जो है वो दोनों ही प्रोटीन वर्धक होता है।
प्रोटीन वर्धक होता है।
प्रोटीन युक्त होता है।
मुख्य उद्देश्य है कि इसको बाजार में बेचना, उससे आय अपना बढ़ाना।
हाँ। बेचना, आय भी बढ़ाना, तो ये दोनों ही फ़ायदा है।
हाँ हाँ।
आप उसका व्यवसाय के रूप में भी कर सकते हैं और यहाँ के जो जनता या फिर जो ग्रामीण है, कुपोषण का शिकार है, वो उसको खा भी सकते हैं, उससे उनका स्वास्थ्य भी अच्छा हो सकता है।
मुख्य उद्देश्य तो यही है।
मुख्य उद्देश्य यही है, ये जीविका का आधार बन सकता है।
हाँ।
आज तो राज्य स्तर क्या कहें, राष्ट्रीय स्तर पर भी व्यवसाय को आगे बढ़ाया जा रहा है।
बिल्कुल जी।
तो ये एक तरीका हो सकता है जिसमें आप अ, किसी युवा को जो बेरोज़गार है उसको आप प्रेरित कर सकते हैं, आगे बढ़ सक बढ़ाने के लिए मदद कर आत्मनिर्भर बना सकते हैं।
प्रेरित कर सकते हैं, आत्मनिर्भर बना सकते हैं। हाँ।
तो ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि आज पशुपालन की ओर लोग आगे बढ़ें और इस व्यवसाय को ध्यान में दें कि
हम्म हम्म। और ये बात बिल्कुल सही है मैडम कि आज शहर में ये कार्य नहीं हो सकता है और ग्रामीण क्षेत्रों में है, झारखंड के जितने ग्रामीण क्षेत्र हैं, जितने राज जिलों में, तो उन सब के ग्रामीण क्षेत्रों के जो युवा हैं उनको अब इस कार्य में आगे आना चाहिए, क्योंकि बेरोजगारी से अच्छा है कि आप अपने गांव में रहकर आपके सामने बहुत सारे विकल्प खुले हुए हैं कि उस कार्य को आप आराम से कर सकते हैं, अपने माता पिता के सहयोग से कर सकते हैं, आपको अकेले भी नहीं करना है, पूरा परिवार आपके साथ में ये काम कर सकता है।
हम्म। आगे आना चाहिए। हाँ, सबके साथ रह के आप मिलके आप खुशी-खुशी जो आपको आमदनी होगी वो अलग और फ़ायदा भी फ़ायदा, तो ये आपका उपयोग कर सकते हैं।
जी जी जी, हाँ हाँ। ये तो पशुपालन व्यवसाय के बारे में आपने मैडम जानकारी दिया।
हाँ। हुँ।
अब हमारे झारखंड के किसान भाइयों को, पशुपालकों को आप ये बताइए कि झारखंड में पशुपालन का व्यवसाय की उपयोगिता के बारे में विस्तार से बताइए।
हुँ। हुँ। अब देखिए, हम लोग तो बता दिए कि बहुत सारा पशुपालन हम कर सकते हैं, गाय पालन भी कर सकते हैं, बकरी पालन भी कर सकते हैं, मुर्गी पालन भी कर सकते हैं। लेकिन झारखंड का क्षेत्र जो है वो बिल्कुल पहाड़ी इलाका है और यहाँ पर जंगल और पेड़-पौधों की कोई कमी नहीं है। द इसका मतलब ये हुआ कि चारागाह की कोई भी कमी नहीं है। चारा यहाँ पर ईज़िली उपलब्ध हो जाता है, हाँ, सु सुलभ है, सभी को मिल जाता है। तो आप यदि बकरी ही पाल रहे हैं, बकरी पालन ही कर रहे हैं, तो बकरियों को आप यदि आधा केजी दाना भी व्यवस्था कर दें और तो बकरियाँ खुद ब खुद अपना पेट भर लेती हैं और वो घूम-घूम कर चारा खा ही लेती हैं। मुर्गी का भी पालन कर ले तो बचा-खुचा खाना खाकर भी वो रह सकती हैं। और गाय में थोड़ा मेहनत है लेकिन थोड़ा सहयोग भी मिलता है, सरकार की सुविधा भी मिल रही है। सरकारी सुविधा से आप गाय पालन भी कर सकते हैं, तो ये व्यवसाय के रूप में आप आगे बढ़ सकते हैं।
हम्म हम्म
और इसमें बहुत सारा फ़ायदा क्या होता है वो हम बताते हैं।
हम्म हम्म।
देखिए, आप यदि पशुपालन कर रहे हैं तो खेत की उर्वरा शक्ति बढ़ जाती है। आपका जो खाद होता है वो हाँ, गाय का गोबर का खाद है, हाँ, बकरी का हाँ, जिसका भी उसका जो भी खाद बनता है वो बहुत ही उर्वरक होता है और ये उर्वरकता की वजह से आपका खेती भी अच्छा होने लगेगा, ये आपको फ़ायदा है।
गाय का गोबर का खाद, चाहे वो मुर्गी का बीट क्यों ना हो या बकरी का क्यों ना हो। हम्म हम्म हम्म।
दूसरा है कि आप इससे आपकी आय तो बढ़ रही है, मांस मिल रहा है, दूध भी मिल रहा है और चमड़ा भी मिल रहा है, गोबर भी मिल रहा है, तो इसका आपका आय बढ़ाने का ये स्रोत हो रहा है।
गोबर भी मिल रहा है। हम्म हम्म हम्म।
आप है कि इसमें आप सालों भर आपको रोज़गार मिलेगा, नॉन स्टॉप रोज़गार आपका सालों भर का है।
नॉन स्टॉप एकदम। नहीं
अब यदि बच्चे आ रहे हैं, जैसे बकरी के ही बच्चे आ रहे हैं, एक बार में दो-दो बच्चे आ जाते हैं, तो वो भी आपका फ़ायदा है, आपकी आप आपकी आय भी वृद्धि हो रही है।
बिल्कुल बिल्कुल, एकदम सही बात है।
और कुछ ऐसे अ, जैसे बकरी ही है, तो आप यदि कम तकनीक में भी आप इसको अ, करेंगे तो आपका रोज़गार बढ़ जाएगा, मतलब आपको बहुत ज़्यादा परेशानी की बात नहीं है।
हम्म हम्म। जी जी जी।
लेकिन तकनीक यदि आप लगा देंगे तो आपका वृद्धि और भी ज़्यादा होगा, तो उसमें आर्थिक उन्नति ज़्यादा होगी।
हाँ।
तो तकनीक थोड़ा-सा लगाना है तो और भी ज़्यादा, और कम तकनीक में भी बकरियों को पाला जा सकता है, तो ये एक फ़ायदा है।
जी बिल्कुल।
अब यदि गाय पालन ही कर रहे हैं तो आजकल प्रशिक्षण भी दिया जाता है। हमारे झारखंड सरकार में प्रशिक्षण केंद्र है, जो कि रांची में अ, दक्षिणी छोटा नागपुर प्रशिक्षण केंद्र जो है वहाँ पर प्रशिक्षण दिया जाता है, जहाँ डिफरेंट सभी जगह के प्रखंड के जो पशुपालक हैं उनको
हम्म हम्म। गो गोपालक हैं उनको गोपालन के लिए प्रशिक्षण दिया जाता है।
हाँ, गोपालन के लिए, पशु अन्य अन्य चीज़ के लिए भी, सभी चीज़ के लिए, बकरी पालन, मुर्गी पालन, सभी चीज़ के लिए प्रशिक्षण की व्यवस्था है और ये बिल्कुल मुफ्त है।
अच्छा अच्छा। बकरी पालन, मुर्गी पालन सभी के लिए। अच्छा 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 अच्छा। हम्म
आप अपने निकटतम पशु चिकित्सक से, प्रखंड पशुपालन पदाधिकारी की मदद से आ सकते हैं और वहाँ पर प्रशिक्षण प्राप्त कर सकते हैं और ये प्रशिक्षण प्राप्त करके आप अपना व्यवसाय स्टार्ट कर सकते हैं, शुरू कर सकते हैं।
हम्म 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 हम्म।
तो ये आपको फ़ायदा ही फ़ायदा है। तो अब अब जैसे मैंने बताया कि बकरियों से एक बार में दो दो बच्चे आ रहे हैं, उनसे आपकी आय की वृद्धि हो सकती है।
बच्चे आ रहे हैं, फिर बकरी का जो दूध बहुत ही पौष्टिक और फायदेमंद होता है।
हाँ। हाँ, बकरियाँ बहुत कम उम्र में दूध भी देना शुरू कर देती हैं और दूध बहुत पौष्टिक होता है और मांस भी यहाँ का बहुत ही स्वादिष्ट होता है, उसका बहुत स्वादिष्ट होता है।
हम्म।
तो ये सब हमारे इस्तेमाल के लिए बहुत अच्छा है। आप कम तकनीक में उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, ज़्यादा तकनीक लगाएँगे तो और भी ज़्यादा फ़ायदा होगा।
पाल सकते हैं उसको हाँ हाँ हम्म। हम्म।
ऐसे कुछ ऐसे पशु हैं जैसे सूकर, बकरी, ये सब में बीमारियाँ भी अन्य की पशु की अपेक्षा कम होती है और पालन करना भी सरल है, तो इसको आराम से किया जा सकता है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
तो इसमें आपका फ़ायदा ही फ़ायदा है।
जी मैडम, आपने बहुत ही विस्तार से गोपालन, बकरी पालन, मुर्गी पालन, सूकर पालन, यहाँ तक कि मछली पालन के बारे में भी आपने बताया। ये सब जितने भी कार्य हैं ये सब कृषि से जुड़े हुए हैं और आप गांव में रहकर ही ये सबको कार्य कर, कर, कर सकते हैं, क्योंकि आपको शहर में इसके लिए आने की आवश्यकता नहीं है। कि जैसा कि आपने बताया कि जो खासकर युवा और जो बेरोज़गार अपने आप को समझते हैं, ये सोचने की आवश्यकता ही नहीं उनको जो गांव में रहते हैं। ग्रामीण परिप्रेक्ष्य में आपके पास सब कुछ है, सिर्फ आपको आगे आने की आवश्यकता है, आपको काम में हाथ डालने की आवश्यकता है, शुरुआत करने की आवश्यकता है, क्योंकि सब कुछ आपके पास तैयार है। आपने बहुत ही पशुपालन व्यवसाय से कैसे विकास किया जाए, कैसे आगे बढ़ाया जाए, ये बहुत ही विस्तार से जानकारी दी आपने। और ये जानकारी जो है हमारे जो किसान भाइयों तक, पशुपालकों तक पहुंच रहा है और ख़ासकर वैसे युवाओं के सामने ये बात को पहुंचाना बहुत ही ज़रूरी है जो पढ़ लिख कर युवा बेरोजगार अपने आप को मानते हैं और शहर की चकाचौंध की ओर भाग रहे हैं और लास्ट में उनको धोखा खाकर अपने वापस गांव आना पड़ता है।
बहुत ही आवश्यक। भाग रहे जाना पड़ रहा है।
इसलिए आपके पास जो कृषि के कार्य हैं, पशुपालन का आपका विकल्प खुला हुआ है, ये सारे कार्य करके आप बहुत अच्छी आमदनी कमा सकते हैं। आय का एक बहुत बढ़िया आपके पास जरिया है, साधन है, अपने आप परिवार का भरण पोषण कर सकते हैं। सब कुछ आपके पास भरा पूरा है, बस शुरुआत करने की आवश्यकता है। मैडम, अब आप हमारे किसान भाई बहनों को ये बताएं कि झारखंड में पशुपालन की समस्या एवं संभावनाएं क्या हैं।
अच्छा, हाँ देखिए, झारखंड में आप झारखंड देख रहे हैं, यहाँ पर ट्राइबल जितना है आदिवासी बहुल एरिया है, यहाँ के लोगों का मुख्य आहार में मांस होता है, ठीक है। तो मांस का उपयोग ज़्यादा करते हैं। तो बकरी पालन, सूकर पालन इनका विशेष रहता है, इनका ध्यान उसकी ओर रहता है।
हम्म हम्म।
अब यहाँ पर बकरी की जो नस्ल है वो ब्लैक बंगाल, ब्लैक बंगाल जो नस्ल है, तो वो बकरी जो है काले रंग की मुख्यतः होती है, लेकिन इसमें भूरी और सफ़ेद रंग की भी बकरियाँ मिलती हैं।
ब्लैक बंगाल जी। हम्म हम्म। होती है जी।
ये छः माह में आपका सात से आठ के जी इसका वज़न बढ़ जाता है और हाँ, छः महीने के अंदर सात से आठ के जी वज़न बढ़ जाता है।
हम्म हम्म। छः महीने के अंदर। हम्म।
और जब इनका बच्चा आता है तो एक बार में दो दो बच्चे आते हैं।
बिल्कुल।
दस से बारह माह में ये इनको पाल दिला सकते हैं और फिर ये दो बच्चे आ जाते हैं इनके। लेकिन सात से आठ के जी वज़न होने से बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं हो पाता है किसान भाइयों को, क्योंकि हमारे देश में कई ऐसी नस्ल की भी बकरियां हैं जिनसे छः माह में चौदह पंद्रह के जी बढ़ जाता है।
मांस बढ़ जाता है जी।
हाँ, तो बीटल नस्ल की बकरी होती है जिसका, हाँ, जिसका वज़न तेज़ी से बढ़ता है और काफ़ी ऊंचे नस्ल की बकरी है जो पंजाब की ब्रीड है, तो उसका यदि इसको प्रयोग करेंगे ये लोग, और संकर नस्ल मतलब एक का प्रजनन दूसरे से कराना है।
बीटर जी। जी।
हमारे ब्लैक बंगाल की जो बकरी है उसका नस्ल, उसका संकर कराएंगे हम लोग बीटल नस्ल की बकरी से, तो पहला जो बच्चा आएगा उसका फिर अलग से संकर नस्ल की बकरी से यदि प्रजनन कराया जाए तो एक अच्छे नस्ल की बकरियां, हाँ, नस्ल सुधार हो जाएगा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। नस्ल जी। नस्ल सुधार हो जाएगा जी।
हाँ, तो हमारी बकरियों का भी वजन छः महीने में चौदह पंद्रह के जी हो जाएगा। और जो पहले आधा के जी एक के जी दूध मिलता था, दो से तीन के जी दूध मिलने लगेगा।
हम्म हम्म हम्म।
तो दूध का भी समस्या समाधान हो जाएगा और मांस में भी वृद्धि होगी, तो ये आय में वृद्धि हो सकता है।
बहुत महत्व है। हाँ। हाँ। हाँ हाँ हाँ।
तो ये तकनीक का इस्तेमाल करके हमारे पशुपालक भाई इसका फ़ायदा उठा सकते हैं।
जी।
जी।
मैडम, आपने गोपालन के बारे में बताया, बकरी पालन के बारे में बताया और सूकर पालन, मुर्गी पालन, ये जो गांव के जो बहुत ही अच्छे कार्य में से माना जाता है और इससे आदमी देखने को, कहने को तो बहुत छोटा काम बोलता है, लेकिन इससे आमदनी बहुत ज़्यादा होती है। और हर क्षेत्र में देखा जाए, गाय के बारे में आपने बताया, गाय से दूध प्राप्त होता है, गाय का जो गोबर होता है उससे खाद खेत में काम आता है और गोमूत्र का तो महत्व और भी ज़्यादा बढ़ गया है।
हम्म।
कहते हैं कि खेत की मिट्टी की उर्वरा शक्ति बढ़ाने के लिए गोमूत्र का इस्तेमाल हो रहा है। बकरी के बारे में आपने बताया कि एक बार में दो बच्चा देती है, उसका दूध बहुत पौष्टिक होता है और ख़ासकर वैसे बच्चों को जब उसको डॉक्टर प्रेफर करते हैं कि बकरी का ही दूध पिलाना है, उस समय बकरी की दूध की आवश्यकता पड़ती है तो शहर से लोग गांव की ओर जाते हैं बकरी का दूध खोजने के लिए, तो बड़ी मुश्किल से मिल पाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और बकरी से कितना फ़ायदा है इसके बारे में आपने बताया। मैडम, अक्सर देखिए बीमारी तो किसी से बचा हुआ नहीं है। देखा जाता है कि बकरियों में भी बीमारी होती है, तो एक स्वस्थ बकरी और एक बीमार बकरी में कैसे अंतर पता चला किया जा सकता है?
हम्म, आपने बहुत ही अच्छा प्रश्न किया।
जी।
देखिए, पशुपालक भाइयों को जानना ज़रूरी है कि एक बकरी स्वस्थ है कि बीमार है, तो उसको देखकर ही आप समझ सकते हैं कि बकरियों में क्या समस्या हो रही है।
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
यदि बकरी आपका चौकन्ना है, यदि आप उसके पास जाते हैं और वो चौकन्ना है, सावधान है, तुरंत अपने एक्टिव हो जाती है, तो आप समझ सकते हैं कि वो बीमार नहीं है।
स्वस्थ है।
लेकिन वो यदि ध्यान नहीं दे रही है, आपकी ओर नहीं देख रही है, इसका मतलब है कि वो बीमार है। पहला तो उसका देखकर ही समझ में आ जाता है।
हम्म हम्म।
दूसरा है कि उसके सांस लेने की जो गति होती है, श्वसन जो बोलते हैं पल्स रेट, श्वसन रेस्पिरेशन रेट, वो पल्स रेट जो है वो तेज़ी से चलने लगा या बहुत स्लो धीरे धीरे चल रहा है, तो वो भी उसको पहचान दिखा रहा है कि वो बीमार हो रही है।
हम्म हम्म हम्म।
ये भी है। उसका व्यवहार कैसा हो रहा है, सामान्य से बिल्कुल अलग हो रहा है।
चंचलता है या नहीं है, जो उछल कूद करती है वो है कि नहीं है?
हाँ हाँ, सामान्य व्यवहार उनका कैसा हो रहा है, वो भी उसको पहचान है कि बकरियाँ स्वस्थ हैं कि नहीं।
हाँ हाँ हाँ।
फिर उनका त्वचा देखते हैं, उसका बाल देखते हैं। बाल में यदि चमक है तो चमक है इसका मतलब कि बकरी स्वस्थ है।
अच्छा अच्छा।
लेकिन यदि बीमार होने लगेगी तो उसके बाल में रूखापन आ जाएगा या कोई कीड़ा पड़ रहा है तो समझ में आ जाएगा, उसको देखकर ही आप समझ जाएंगे कि वो बीमार हो रही है।
हाँ हाँ। हम्म हम्म। ठीक है।
अगला उसका देख सकते हैं हम लोग जब वो पागुर करती है, है ना, जुगाली करती है।
अच्छा अच्छा। हाँ, पागुर करती है जी।
हाँ, तो कोई भी बकरी या गाय जिसको भी आप देखेंगे वो पागुर कर रही है, इसका मतलब है कि वो स्वस्थ है।
ये ये बिल्कुल एकदम साफ साफ कहा जाता है इसके बारे में कि जो गाय या पशु पागुर कर रही है वो हंड्रेड परसेंट स्वस्थ है।
हाँ। हाँ, पागुर कर रही है मतलब वो स्वस्थ है।
जी जी जी।
वो देखकर ही आप समझ सकते हैं यदि पागुर करना छोड़ दी है इसका मतलब है कि वो बीमार बीमार चल रही है, यह उसका गुण हो जाता है।
बीमार है। हाँ हाँ। अच्छा अच्छा।
तो इसको देख के ही आप समझ सकते हैं कि वो बीमार है कि नहीं है।
हाँ हाँ।
फिर उसकी आंखों को देखते हैं, आँख का रंग कैसा है।
हाँ हाँ।
आँख का रंग यदि सामान्य है इसका मतलब वो बिल्कुल ठीक है, लेकिन यदि पीला पड़ गया है, लाल पड़ गया है या कुछ उसका सफ़ेद पड़ गया है, ये सब दिख रहा है कि हाँ, आँख का रंग में बदलाव आ जाता है, जिसकी वजह से आप पहचान सकते हैं कि बकरी बीमार हो रही है।
ठीक है। हाँ। माने आँख के रंग में बदलाव। बदलाव जी। हम्म हम्म हम्म।
इसके अलावा आप देखिए उसका लार, जो मुंह से सलाइवा निकलता है, लार निकलता है, यदि बहुत ज़्यादा सलाइवा निकल रहा है तो वो भी बीमारी का लक्षण है।
हम्म।
ठीक है, बहुत ज़्यादा सलाइवा भी नहीं निकलना है, मुंह में तो रहना चाहिए, भींगा भींगा रहना चाहिए, लेकिन बहुत ज़्यादा सलाइवा लार नहीं होना चाहिए।
हम्म हम्म। हम्म
उसका थुथन जिसको हम लोग चिन्ह कहते हैं ना, वो भींगा हुआ होना चाहिए, वो ऐसे नहीं होना चाहिए, मतलब सूखा सूखा रहेगा मतलब वो बीमार है।
हम्म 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 थूथा। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
यदि भीगा हुआ है और लार कम नॉर्मल है, समय सही सही से है, तो मतलब कि आपकी बकरी स्वस्थ है।
हम्म हम्म।
ये सब उसका गुण आ जा रहा है कि वो सही चल रही है।
जी।
अब उसके मल पे ध्यान देंगे, मल कैसा दे रही है।
हम्म हम्म।
तो मल यदि पानी वाला है या बदबूदार है या खून से मिश्रित है, हाँ पतला है,
या कहा जा सकता है पतला है, क्योंकि अक्सर ये देखा जाता है बकरी का जो दाना दाना जैसा गोबर जो होता है।
दाना दाना जैसा रहता है, हाँ तो वो नॉर्मल है उसका स्थिति।
जी जी। हम्म हम्म।
लेकिन यदि उसका दस्त में यदि परिवर्तन दिख रहा है, वो खून से मिश्रित है या पानी से मिश्रित है, तो समझ ले सकते हैं कि वो बीमार हो रही है।
तब ये समझना चाहिए कि बकरी बीमार है। जी।
उसी तरह उसके मूत्र पे भी आप लोग ध्यान दे सकते हैं कि मूत्र कैसा दे रही है।
हम्म हम्म।
यदि समस्या यदि है खून मिश्रित या कुछ ऐसा, तो आपको निकटतम पशु चिकित्सक से संपर्क करना चाहिए।
बहुत ज़्यादा पीला भी नहीं होना चाहिए और एक सामान्य जो कलर होना चाहिए, सफ़ेद सफ़ेद और हल्का पीला मिला हुआ, वो तो ठीक है, लेकिन ज़्यादा पीला होने से या मूत्र में खून आने से तब निश्चित रूप से पशु चिकित्सक को दिखाना चाहिए।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ। हाँ। पशु चिकित्सक से मिलना चाहिए। हाँ।
डॉक्टर श्रेया मैडम, अब आप हमारे झारखंड के पशुपालकों को ये बताएँ कि जो खूनी दस्त होता है ये क्या है बकरियों में?
हम्म। हम्म। बकरियों में बकरियों में खूनी दस्त, इसको कॉक्सीडियोसिस कहते हैं।
कॉक्सीडियोसिस।
हाँ, कॉक्सीडियोसिस कहते हैं।
अच्छा अच्छा।
कॉक्सीडियोसिस जो है एक परजीवी रोग है।
हम्म हम्म।
परजीवी रोग आप समझ सकते हैं कि आंतरिक परजीवी में बहुत परेशानी करता है।
हम्म हम्म।
आंतरिक परजीवी जो पेट के अंदर में बहुत तरह के परजीवी रहते हैं, जैसे गोल कृमि हुआ, फीता कृमि हुआ, फ्लूक हुआ, इस तरह से प्रोटोजोआ भी रहता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो कॉक्सीडियोसिस जो है प्रोटोजोआ की वजह से होता है। इसमें क्या होता है ना, बकरियां सुस्त पड़ जाती हैं और उसका जो दस्त होता है उसमें खून आने लगता है। तो इसका एक ही उपाय है कि कॉक्सीडियास्टैट मिलाकर जो दाना दिया जाता है तो उससे उसका बचाव किया जा सकता है। और यदि समस्या हो ही गई है तो आपको निकटतम पशु चिकित्सक से संपर्क करना चाहिए।
ये तो बहुत ही ज़रूरी है कि जब बकरी को खूनी दस्त हो रहा है और ये गंभीर समस्या है, यदि पतला दस्त भी हो जाता है तो आप देखती होंगी तुरंत पानी चढ़ाना पड़ता है, और जब खूनी दस्त हो रहा है तो नज़दीकी पशु चिकित्सक को तो दिखाना अति आवश्यक है।
हाँ। हाँ। हम्म। अति आवश्यक है।
जी मैडम, सर्दी, खांसी, जुकाम, निमोनिया ये सब इंसानों के साथ साथ अब पशुओं में भी होने लगा है, तो बकरियों में कैसे होता है इसके बारे में आप बताइए।
हम्म। हम्म। पशुओं में भी होने लगे हैं। हम्म। देखिए अभी जाड़ा का समय आ रहा है, जाड़ा अब दिसंबर में तो अब जाड़ा रहेगा ही, तो हमें तो ठंड लगती है, पशुओं को भी ठंड लगती है।
हम्म।
जो नवजात बच्चे होते हैं उनको हमें ठंड से बचाना चाहिए, और ठंड से नहीं बचाएंगे तो उन्हें निमोनिया होने लगता है।
एकदम लगती है। हाँ हाँ।
उसमें क्या होता है, सर्दी खांसी हुआ, बुखार आएगा और बलगम आने लगेगा और बकरी स्व अस्वस्थ महसूस करने लगती है, खाना पीना छोड़ देती है।
सबसे दिक्कत तो यही है कि यदि कोई खाना पीना छोड़ देगा तो वो कमज़ोर हो जाएगा, हाँ, और वो बीमार होता जाएगा।
हाँ। हम्म। हाँ।
जी जी।
हम्म। तो इसलिए इस समस्या का समाधान है कि आप पहले से ही उसको ठंड से बचाएं और जो भी समस्या आए तुरंत पशु चिकित्सक के पास जाकर उसका इलाज करवाएं।
हम्म। जी मैडम, शुरू में आपने बहुत अच्छी बात कही, बकरियों के खान पान के लिए कि कम से कम खर्चा में आप उसे यदि आप अपने घर के आसपास, गांव के आसपास छोड़ देते हैं, साथ में एक तो, तो चराने वाला होना चाहिए, वो देखिएगा कि आ, किसी भी तरह के वृक्ष का पत्ता जो जहरीला ना हो, बड़े वो शौक से खाती हैं और जो बकरी पालक होते हैं उसे पत्ता तोड़ के खिलाते हैं और घास भी बहुत शौक से खाती है।
हम्म। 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 हम्म।
तो और उसके बाद आपने कहा कि थोड़ा सा दाना खिला करके उनका पेट भर जाता है और इसके बाद हर छः महीने में छः के जी उसका वजन भी बढ़ता जाता है।
हम्म। भर जाता है।
तो कम खर्चे में अधिक मुनाफा, ये सबसे बड़ी फ़ायदा है बकरी पालन में। मैडम, अभी आपने थोड़ी देर पहले कहा कि खूनी दस्त होता है, जो खूनी दस्त होता है तो वो एक बकरी के लिए काफ़ी गंभीर कहा जा सकता है, गंभीर बीमारी है ये, क्योंकि खूनी दस्त में उसकी जान भी जा सकती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आप ये बताइए कि खूनी दस्त को रोकने का उपाय क्या है?
हाँ, मैंने बताया कि दाना में आपको कॉक्सीडियोस्टैट मिलाकर देना है। कॉक्सीडियोस्टैट मिलाकर देंगे तो उससे बचाव हो जाता है, ठीक है।
जी।
तो दाना में ही कॉक्सीडियोस्टैट मिलाकर दिया जाता है, लेकिन बगैर पशु चिकित्सक की सलाह के आप ना दें, ठीक है। इसको सलाह देना बहुत ज़रूरी है।
जी, मैंने पशु चिकित्सक को दिखाने के बाद, उसकी सलाह के बाद ही दवाई देना चाहिए जो प्रिस्क्राइब करें।
हम्म। हाँ।
जी। आ, मैडम, एक चीज़ देखा जाता है कि झारखंड में आ, चाहे वो गाय हो, भैंस हो, बकरी हो, ये खुरा चपका और एफएमडी रोग हो जाता है।
हम्म, हम्म।
इससे कहा जाए तो पशु की जान भी जा सकती।
हम्म।
तो इसको ये बताइए कि बकरी में इस तरह के जो खुराहा चपका या एफएमडी हो जाए उसके बारे में बताइए।
हाँ, बकरियों में भी खुरा छपका का प्रकोप देखा जाता है। उसमें क्या होता है कि इसके मुंह में फफोले पड़ जाते हैं, जीभ में भी फफोले पड़ जाते हैं, पैर में घाव हो जाता है, लार बहुत ज़्यादा बहने लगता है। तो आपको इनसे बचाव के लिए हम लोग पशु चिकित्सा विभाग जो है एक टीकाकरण की व्यवस्था है, तो आप ये टीकाकरण समय रहते करवाएं। जैसे जाड़े के समय के पहले आप इसका टीकाकरण करवा सकते हैं या फिर प्रति वर्ष आप इसका टीकाकरण करवा सकते हैं। टीकाकरण ही इसका एक बचाव का एक तरीका है। यदि टीकाकरण आप सही समय पे करवाएंगे तो एफएमडी का टीका उपलब्ध है और उसको करवाने से आप अपनी बकरियों को, अपने गाय को, जितने भी पशु हैं उनको बचा सकते हैं।
हम्म, हम्म।
और यदि हो गया, यदि बीमारी हो ही गया तो आपको घाव जहाँ पर है उसको आपको पोटेशियम परमैंगनेट से घोल से साफ़ करना होगा, फिर उसे बोरोग्लिसरीन लगाना होगा। तो ये सब करके आप उसको बचा सकते हैं।
जी।
तो जैसे परेशानी यदि हो गई तो पशु चिकित्सक से मिलें, संपर्क करें और उसका समाधान लें।
जी बिल्कुल मैडम, एकदम बिल्कुल सही कहा आपने कि बकरी पालन आय का एक बहुत बढ़िया जरिया है, आत्मनिर्भर बनने का साधन बहुत बढ़िया है।
हम्म।
इससे हमारे जो गांव के युवा किसान हैं जो शहर की ओर पलायन करते हैं, इस कार्य को कर सकते हैं और अच्छी आमदनी कर सकते हैं। बकरी पालन हेतु मैडम कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ होनी चाहिए जिससे कि सही तरीके से हमारे जो किसान भाई हैं बकरी पालन कर सकें।
हाँ, आपने सही कहा, ये जानना बहुत आवश्यक है। देखिए, आप, मैंने तो पहले ही कह दिया कि ब्रीड आपको नस्ल सुधार करना है, तो बीटल नस्ल का यदि आप बकरे का इस्तेमाल करते हैं, अपनी ब्लैक बंगाल की बकरी का संकर करवाने, प्रजनन हेतु इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और आपको अच्छे नस्ल की बकरी प्राप्त हो जाएगी। अब इसका आप प्रयोग करें दोबारा इसका संकर नस्ल का करवाने का, इसे अन्य बकरी जिसका संबंध नहीं हो पूर्व से, उसके साथ यदि फिर संकर नस्ल करेंगे तो आपकी बकरी ऊँचे नस्ल की हो जाएगी। तो ये आप एक मुख्य रूप से आप समाधान कर सकते हैं। अब दूसरा है कि आपको नर और मादा को अलग-अलग रखना है, एक साथ नहीं रखना है।
ठीक बात है,
सही समय पर ही उनको प्रजनन हेतु देना है, ऐसे नहीं देना है। जब बकरियाँ गर्म हो जाए तो 10 से 12 घंटे के बाद या फिर 24 से 36 घंटे के आसपास पाल दिलाना चाहिए, गर्भाधान करना चाहिए।
गर्भाधान करना चाहिए। ठीक है, ठीक है।
और बकरियाँ यदि गाभिन हो जाएं तो उसके पोषण पर विशेष ध्यान देना चाहिए, मतलब उसको ऐसा खाना देना चाहिए जिससे उनका स्वास्थ्य ठीक रहे, शरीर हम्म
शरीर स्वस्थ स्वस्थ रहे और जो पेट में बच्चा पल रहा है उसको भी पोषक हाँ पोषण मिलता रहे।
हाँ, उसको भी पोषण मिलता रहे। और जब उनके जन्म देने का समय आ जाए तब उसको अलग कमरे में सूखे स्थान पर उसको अलग से व्यवस्था करनी चाहिए।
बिल्कुल अलग से देखभाल करनी पड़ेगी उसकी।
हाँ, अलग से व्यवस्था रखनी चाहिए उसकी।
जी।
और जब बच्चे का जन्म हो जाए तो नाभि को तीन इंच काट कर डिटॉल लगाकर टिंचर आयोडीन लगाकर उसको रखना चाहिए ताकि उसको बीमारी ना हो आगे। और फिर बच्चे को जल्दी से जल्दी कोलोस्ट्रम, जो पहला दूध माँ का होता है, उसको पिलाना बहुत ही आवश्यक होता है।
तो किसान भाई बहनों, आज आपने देखा कि झारखंड में पशुपालन की उपयोगिता, समस्या और समाधान। हमें उम्मीद है कि ये जानकारी आपके लिए काफ़ी लाभप्रद होगी। डॉक्टर श्रेया सिन्हा मैडम, आप आज हमारे स्टूडियो में आई और हमारे झारखंड के किसान भाई बहनों को बहुत ही महत्वपूर्ण और विस्तार से जानकारियाँ दी। इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जोहार।
जोहार।